स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो टॉपिक है strategies to make physical activities for children with special needs, अर्थात विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण करते समय हमें किन किन रणनीतियों या किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। तो सबसे पहले इसमें देखेंगे प्री एक्टिविटी मेडिकल चेकअप, अर्थात जब हम दिव्यांगों के लिए कोई भी physical activity prepare करना चाहते हैं तो उससे पहले उनका मेडिकल चेकअप करा लेना चाहिए ताकि हमें पता चल सके कि उनके स्वास्थ्य का स्तर कैसा है और उनके स्वास्थ्य के स्तर के अकॉर्डिंग किस तरह से ये एक्टिविटी डिज़ाइन की जानी चाहिए। Then physical activity must be based on the interest of the children, अर्थात कि जो बच्चे हैं, जो दिव्यांग हैं, जिनके लिए हम ये एक्टिविटी बना रहे हैं, उनका इंटरेस्ट क्या है, वो किस, उनका इंटरेस्ट किस है, उनका जो रुचि है वो किस चीज़ में है। अगर हम उनकी रुचि के अकॉर्डिंग कोई भी physical activity बताएंगे तो वो उसको अच्छे से परफॉर्म करेंगे। यदि उनकी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं होगी तो उन्हें कहीं ना कहीं इसकी physical activity में दिक्कत आएगी। Next, equipment related to physical activity should be according to the need of children, अर्थात जो भी इक्विपमेंट यूज़ हो रहे हैं उन इक्विपमेंट को मॉडिफाइड किया जाना चाहिए। फिजिकल एजुकेशन के जितने भी इक्विपमेंट या फिर किसी भी स्पोर्ट्स के जो इक्विपमेंट होते हैं या जो भी स्पोर्ट्स की जो भी गेम करा रहे हैं, जो भी एक्टिविटी करा रहे हैं, उनके जो रूल्स होते हैं उन सबको मॉडिफाई किया जाना चाहिए ताकि जो बच्चे हैं, जो दिव्यांग हैं, उन उपकरणों का और उन रूल्स के अकॉर्डिंग उन उपकरणों का उस गेम को अच्छे से सीख सकें। Specific environment should be provided, अर्थात बच्चों को उपयुक्त वातावरण प्रदान किया जाना चाहिए। यदि उपयुक्त वातावरण उन्हें प्रदान नहीं किया जाएगा तो वो अच्छे से उस एक्टिविटी को, उस क्रिया को नहीं कर पाएंगे। Then a variety of different instructional strategy should be use, अर्थात शारीरिक क्रियाओं के दौरान दिए जाने वाले आदेश दिव्यांगों की अक्षमता की प्रकृति के अनुरूप, अर्थात जो भी हम उनको इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं वो उनके अकॉर्डिंग होनी चाहिए ताकि वो उन इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर सके। यदि हम कोई भी ऐसे इंस्ट्रक्शन देंगे जो उनकी क्षमता से बाहर होगी तो वो उस एक्टिविटी में उनका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाएगा या वो उस, उस एक्टिविटी को परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, जिससे उनको दिक्कत आएगी। Rule should be modified according the needs of children with disability, अर्थात जो भी रूल्स हम बना रहे हैं, जैसे हम इक्विपमेंट मॉडिफाई करते हैं वैसे ही हमें रूल्स को भी मॉडिफाई करना चाहिए ताकि हम उनके अकॉर्डिंग उन गेम्स को या उन एक्टिविटीज़ को बना सकें, ताकि वो इंटरेस्ट के साथ उन गेम्स को, रुचि के साथ उन खेलों को या उन क्रियाओं को अच्छे से कर सकें। Then children's previous experience must be taken into consideration, अर्थात जो भी पूर्व अनुमान है ऐसे बच्चों के लिए जो हमने पहले शारीरिक क्रियाएं बनाई हैं, उनसे जो हमें जो भी रिजल्ट्स मिले हैं, जो भी हमने एवेल्यूएट किया है, उन सबको ध्यान में रख के हमें नेक्स्ट एक्टिविटीज़ को बनाना चाहिए ताकि वो बच्चों के लिए बेनिफिशियल हों, उनसे बच्चों को, उनको करने में बच्चों को किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना आए। Next, Activity should be simple to complex. ये ध्यान रखना चाहिए, जैसे हम सामान्य लोगों के साथ करते हैं कि सिंपल से कॉम्प्लेक्स जाते हैं किसी भी एक्टिविटी में, कि पहले आसान चीज़ें शुरू करके बाद में धीरे धीरे हम उसको मुश्किल चीज़ों की तरफ बढ़ाते हैं। वैसे ही जब हम दिव्यांगों के लिए एक्टिविटी बनाते हैं तो वो बहुत आसान चीज़ों से शुरू होनी चाहिए और धीरे धीरे उसके स्तर में वृद्धि होनी चाहिए। धीरे धीरे उसकी, उसके लिए एक्टिविटी थोड़ी मुश्किल होनी चाहिए ताकि वो धीरे धीरे उस चीज़ को समझते हुए उसके साथ साथ उसका विकास भी और उसको वो अच्छे से समझ सके। Then involvement of various body parts. जो भी एक्टिविटी हम बना रहे हैं दिव्यांगों के लिए, सबसे पहले ये ध्यान में रखना चाहिए कि जितने भी उसके शारीरिक अंग हैं उन सब का उसमें भाग, उन सब की उसमें भागीदारी होनी चाहिए ताकि उसका ओवरऑल बॉडी मूव कर सके, उसके जो प्रॉपर ऑर्गन्स हैं उनकी वर्क एफिशिएंसी भी बढ़ सके। Then extra care to avoid accident. आप जान, जैसे हम जानते हैं कि दिव्यांग हैं तो उनके लिए हमें किसी भी एक्टिविटी को कराते समय बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो कोई भी दुर्घटना हो सकती है, इसलिए उनको किसी भी एक्सीडेंट या किसी भी दुर्घटना से बचाने के लिए बहुत ज़्यादा केयर, बहुत ज़्यादा देखभाल, अतिरिक्त देखभाल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये थी स्ट्रेटजीज़ कि हमें किस तरह से physical activities को बनाते समय चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए दिव्यांगों के लिए।